आज हम बना रहे हैं rabdi malpua, बिना किसी तैयारी, बिना किसी प्रिपरेशन, बिना दूध, मावा, मिल्क पाउडर, किस कोई भी हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। सिर्फ पानी में घोलो और इस मज़ेदार मालपुए को बनाकर तैयार कर लो। सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे। इसके लिए मैं 200 ग्राम चीनी एक बर्तन में लूँगी और 200 एम एल पानी ही हम इसमें डाल देंगे और हम इसे लो फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक कि चीनी अच्छे से पिघल नहीं जाती। तो हमें यहाँ पे एक पतली चाशनी बना लेनी है। तो यदि आपके घर में कभी चाशनी बनी हुई रखी रहती है तो उससे भी आप ये मालपुए बना सकते हैं। मोस्टली मैं ऐसे ही करती हूँ, जब चाशनी बच जाती है तो कोई ना कोई मीठा बनाकर हम एंजॉय कर लेते हैं। तो देखिए चीनी पिघल चुकी है। चीनी पिघलने के बाद में करीब इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे और पकाना है ताकि हल्की सी ये चिपचिपापन वाली चाशनी हमारी बन जाए। इस समय हमारी चाशनी तैयार हो चुकी है। अब हम यहाँ पे इसमें डाल देंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर और साथ ही हम कुछ केसर के धागे डालेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन इससे बहुत ही बढ़िया और शाही टेस्ट आएगा, इसलिए मैं हमेशा केसर का यूज़ करती हूँ। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। चाशनी तैयार है। अभी हम इसे गैस से उतार देंगे और उसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था, आज हम बिना मेहनत वाले मालपुए बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने 100 ग्राम गुलाब जामुन मिक्स लिया है। ये मार्केट में बहुत ही ईजीली मिल जाता है। तो 100 ग्राम गुलाब जामुन premix ले लीजिए। अब हम इसमें पानी डालेंगे और धीरे-धीरे इसका एक गाढ़ा बैटर बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से बहुत ही आसानी से आप घर पे जब चाहे तब मालपुए बना सकते हैं। बारिश हो या कोई फेस्टिवल हो, गेस्ट आने वाले हों, गर्मी में ठंडे ठंडे मालपुए, सर्दी में गरम गरम मालपुए बहुत ही मज़े के लगते हैं। तो इस तरह से बहुत आसानी से आप इन्हें बना सकते हैं। एक गाढ़ा बैटर बन गया है, लम्स निकल गए हैं। अब इसमें हम थोड़ा और पानी डालेंगे और इसका एक पतला सा बैटर बना लेंगे। तो पूरा वीडियो देखें, हम आपको पूरा प्रोसेस बताएंगे किस तरह से आप इससे क्विक और instant malpua बना सकते हैं। तो इस तरह से हमारा एक घोल तैयार हो चुका है। ध्यान रखें पानी कम ही डालें क्योंकि ये गुलाब जामुन premix पानी एब्जॉर्ब नहीं करता है। अब एक चम्मच डाल के इस तरह से कंसिस्टेंसी देख लें और एक फिंगर से आप यहाँ पे इसका टेस्ट कर लें। यदि फिंगर इस तरह से बीच में से करने के बाद में मिक्स नहीं होता है मिक्सचर, तो हमारा परफेक्ट बैटर बनके तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पे तेल या घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद में एक चम्मच भर के हम यहाँ malpua डालेंगे। लेकिन मेरा जो ये तेल या घी है बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था, देखिए क्या हालत हुई है मेरे मालपुए की। तो आप वह गलती ना करें। तो आगे मैं आपको टिप दे रही हूँ, तेल को या घी को थोड़ा कम ठंडा करें, फ्लेम को एकदम लो पे रखें। उसके बाद में हम बहुत ही नीचे से इस तरह से चम्मच से यहाँ पे ये malpua का बैटर डालेंगे। malpua अपने आप फैलना चाहिए, हमें यहाँ पे किसी और की हेल्प नहीं लेनी है, चम्मच की किसी की। और इसे कुछ मिनट के लिए हम इस तरह से सेक लेंगे। उसके बाद में हम इसे फ्लिप करके पलट के दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। तो अभी सिर्फ हमने एक ही malpua डाला है क्योंकि अभी हम यहाँ पे इसे टेस्ट कर रहे हैं कि हमारा बैटर सही बना है और हमारी फ्लेम वगैरह एकदम परफेक्ट है क्या। तो इस तरह से देखिए दोनों साइड से अच्छा कलर आ चुका है। अब हम यहाँ पे इस फ्राइड मालपुए को निकाल लेंगे और निकालने के बाद में एक प्लेट में साइड में रखते जाएंगे। अब जब आप इसमें परफेक्ट हो जाएं, आप एक बार में दो से तीन मालपुए इसमें डाल सकते हैं। ध्यान रखें जब भी मालपुए बनाएं फ्लैट बॉटम कढ़ाई ही लें और इसमें आप तेल या घी इतना ही डालें जितना मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ, यानी आपको हाफ सेंटीमीटर के करीब ही तेल घी डालना है। और इस तरह से देखिए हमारे टेस्टी मालपुए फ्राई हो चुके हैं। सारे मालपुओं को इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे। चाशनी हमारी तैयार है। इस चाशनी में हम यहाँ पे इन मालपुओं को डालेंगे और करीब आठ से दस मिनट के लिए इन्हें सोख होने के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से चाशनी को एब्जॉर्ब कर लें। और इसने इसके बाद हम इसे एक जाली वाली प्लेट में रख देंगे तो एक्स्ट्रा चाशनी निकल जाएगी। लेकिन जब भी आप इसे सर्व करें तो ऊपर से हल्की सी चाशनी ज़रूर डालें और साथ ही मज़ेदार रबड़ी भी डालें। यदि आपको रबड़ी की रेसिपी चाहिए तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं। इस तरह से कटे हुए फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स और साथ ही गुलाब की पंखुड़ियों से इसे मैं गार्निश कर रही हूँ। तो इस त्यौहार पे बनाएं ये टेस्टी मालपुए जिन्हें बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती है। Thank you.